नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपके अपने YouTube channel Ziva Study पर। तो टीचिंग Aptitude का मॉडल पेपर चल रहा था अपना, तो आज क्वेश्चन देखेंगे। आज के जो 20 या 15 क्वेश्चन है वो देखेंगे। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को शेयर जरूर करें, ठीक है, क्योंकि जो क्लासें होती हैं उनको व्यू कम आते हैं और अगर कोई इन्फॉर्मेशन मैं अगर प्रोवाइड कराता हूँ या कोई इन्फॉर्मेशन अपलोड करता हूँ तो उसको व्यू ज़्यादा आते हैं। तो आप क्लास को भी शेयर करें ताकि ज़्यादा व्यू आए और हमारा भी क्या है अच्छे से हम क्लास और आगे बढ़ाएँ, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं, आज के क्वेश्चन देखते हैं जो टीचिंग Aptitude के बनते हैं वो देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि भारत में भिन्न भिन्न समुदाय सभ्यता क्यों है? भारत में भिन्न भिन्न क्या समुदाय सभ्यता क्यों है कि भाषा में अंतर के कारण। भाषा में अंतर के कारण भारत में विभिन्नता पाई जाती है। अलग अलग समुदाय होते हैं, अपनी अपनी अलग अलग भाषा होती है, ठीक है। बहुत से राज्यों के होने के कारण ये भी इसका सही आंसर हो सकता है, ठीक है। जाति भेद के कारण भी इसका सही आंसर हो सकता है, ठीक है। और भोजन के अंतर के कारण ये एकदम गलत है, यानी कि इसका आपको जीरो नंबर मिलेगा। आपको पता ही है तीन दो एक के हिसाब से नंबरिंग होती है। एक ऑप्शन का तीन मिलता है, एक का दो मिलता है और एक का जीरो मिलता है। तो एक तो इसमें हो जाएगा, ये तीन नंबर का ऑप्शन है, ठीक है, इसमें दो, ठीक है, और ये एक नंबर मिलेगा। अगर आप ये ऑप्शन करके आते हो तो आपको दो नंबर मिल जाएंगे, तीन नंबर करके आओगे तो आपको एक नंबर मिलेगा। अगर आप चार नंबर ऑप्शन टिक करके आओगे तो आपको जीरो नंबर मिलेगा। और भाषा में अंतर के कारण, ठीक है, राज्यों, कई राज्य भी ऐसे हैं जहाँ पर एक से अधिक भाषाएं बोली जाती है। जैसे अपने राजस्थान को ही ले लो, यहाँ पर अलग अलग भाषाएं हैं, ठीक है, अलग अलग भाषाएं तो राज्य के आधार पर इतना सही नहीं होगा जितना भाषा के कारण हो रहा है, ठीक है। भिन्नता का कारण राज्य के आधार पर होना इतना सही नहीं है जितना भाषा में होना चाहिए, ठीक है। राजस्थान में आप देख सकते हो शेखावाटी की अलग भाषा है और इधर मेवाड़ की अलग है, मारवाड़ की अलग है, ठीक है। तो इस हिसाब से राजस्थान में भी भाषा भिन्नता पाई जाती है एक राज्य होने के कारण। तो इसका जो एकदम सटीक उत्तर होगा जिसका तीन नंबर मिलेंगे वो होगा भाषा में अंतर के कारण, ठीक है। बहुत से राज्य होना भी इसका कारण है, लेकिन ये इतना नहीं है जितना भाषा में अंतर होना है, तो इसका दो नंबर मिलेगा, ठीक है। जाति भेद के कारण भी क्या है भिन्न भिन्न समुदाय सभ्यता पाई जाती है, तो इसका एक नंबर आपको मिल जाएगा। और भोजन के कारण, ठीक है, भोजन के कारण आपको इसका कोई क्या आपको इसका नंबर नहीं मिलेगा। अगला क्वेश्चन है कि छात्रों छात्रों के प्रगति पत्र उनके अभिभावकों को क्यों देने चाहिए, ठीक है। प्रगति पत्र जो यानी रिपोर्ट कार्ड होता है लास्ट में आपका जो हर क्लास का, उसमें ये लिखा गया छात्रों के प्रगति पत्र उनके अभिभावकों को क्यों देना चाहिए। तो इसका जो राइट आंसर होगा कि उनको बच्चों की प्रगति की जानकारी देने के लिए, ठीक है, उनको अपने बच्चों की प्रगति की जानकारी देने के लिए जो प्रगति पत्र है वो अभिभावकों को देने चाहिए, ठीक है। उनकी रुचि अपने बच्चों की शिक्षा में जानने के लिए, ये भी एक ऑप्शन है, ठीक है। अध्यापकों का उत्तरदायित्व बच्चों के प्रति समाप्त हो जाता है, ये एकदम गलत है, इसका आपको जीरो नंबर मिलेगा, ठीक है। कमजोर विद्यार्थी को ट्यूशन मिलने की संभावना होती है, ठीक है, ये भी हो सकता है, सही है, एक नंबर मिल जाए आपको ट्यूशन वाले में, इसमें आपको पक्का जीरो नंबर मिलेगा, ठीक है। और बाकी जो इसका पूरा आंसर है वो ये है, उस उनको बच्चों की प्रगति के बारे में जानकारी मिल जाए, तीन नंबर का है, ठीक है। उनकी रुचि अपने बच्चों की शिक्षा जानने के लिए हो, ठीक है, ये दो नंबर आपको इसके मिल सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से होगा। अगला क्वेश्चन है कि किशोरों में तनाव विकृतियां कैसे पैदा होने की संभावना है? किशोरों में तनाव विकृतियां कैसे कैसे पैदा होने की क्या है संभावना है? तनाव विकृतियां, ठीक है, तनाव विकृतियां कैसे पैदा होने की संभावना है? तो सामाजिक अमान्यताओं से, ठीक है, सामाजिक अमान्यताओं से किशोरों में तनाव विकृतियां पैदा हो सकती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मूल्यांकन से मूल्यांकन से शिक्षण किस प्रकार समुन्नत होता है? ठीक है, कई कई क्वेश्चन ऐसे हैं जो रीट में आते हैं, ठीक है। मूल्यांकन से शिक्षण किस प्रकार से समुन्नत या समुन्नत, समुन्नत यानी उन्नत होना, साथ साथ उन्नत होना, ठीक है, समुन्नत होता है। तो मूल्यांकन क्या होता है? पहली बात तो मूल्यांकन होता है कि अपनी जो आपने क्या पढ़ा है क्या नहीं पढ़ा है, इस हिसाब से जो अपना मूल्यांकन होता है, यानी अपने नंबरिंग होती है वो भी मूल्यांकन के अंतर्गत आती है। तो इससे कमजोरियों या क्षमताओं का पता चलता है कि आप किस विषय में कमजोर हो, किस में ज़्यादा अच्छे हो, इससे पता चलता है किससे, मूल्यांकन से, ठीक है। अब अगले और ऑप्शन है वो देखते हैं। इससे छात्रों की उत्प्रेरणा में वृद्धि होती है, ठीक है। ये विद्यार्थियों को श्रेणीबद्ध करने का क्या श्रेणीबद्ध करने का आधार है, इससे परिणाम पुनः शिक्षा के लिए उपयोगी है, ठीक है। तो ये श्रेणीबद्ध वाला इसका शायद गलत होगा और जो एकदम सही होगा वो ऊपर वाला होगा। इससे कमजोरी और जो क्षमताएं उन वो ज्ञात होती है, यानी क्या कमजोरी अपनी और क्या क्षमताएं हैं वो इससे ज्ञात होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि एनसीईआरटी का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये नई दिल्ली में, ठीक है। एनसीईआरटी का मुख्यालय नई दिल्ली में। ऐसे क्वेश्चन कम बनते हैं, क्यों? क्योंकि इसमें क्या, इसका तो मान लो आपको 3 नंबर मिल जाएगा, बाकी 1 और 2 नंबर का इसमें कोई ऑप्शन नहीं बनता, तो ये हो सकता है कि ऐसे क्वेश्चन अब ना बने, ठीक है। एनसीईआरटी का मुख्यालय कहाँ है? अगर ऐसे क्वेश्चन बन भी जाते हैं तो आपको 2 और 1 नंबर नहीं मिलेगा, आपको सीधा 0 ही मिलेगा या फिर 3 मिलेगा, ठीक है। तो ये नई दिल्ली में है, जीके के हिसाब से आप याद रख सकते हो इसको। सजगता व जागरूकता पैदा करने के लिए सर्वोत्तम साधन क्या है? सजगता व जागरूकता पैदा करने के लिए जो सर्वोत्तम साधन है वो है पुस्तकें, ठीक है। सर्वोत्तम जो क्या है, सजगता और जागरूकता पैदा करने के लिए सर्वोत्तम साधन क्या हो सकता है? पुस्तकें, ठीक है। बाकी साथी हो सकता है 0 नंबर मिल जाए, समाज परिवार का 2 और 1 नंबर मिल जाए, लेकिन जो पुस्तकें हैं उनका आपको 3 नंबर मिलेगा, ठीक है। एक शिक्षक के नाते समाचार पत्र में आप किस प्रकार के समाचार रुचि के साथ पढ़ना चाहेंगे? एक शिक्षक के नाते समाचार पत्र में आप किस प्रकार के समाचार रुचि के साथ पढ़ने चाहेंगे? तो इसमें होगा संपादकीय, ठीक है, संपादकीय समाचार आप पढ़ना चाहोगे। अगला क्वेश्चन है कि बहुविकल्पी प्रश्न किसकी जांच के लिए सर्वोत्तम है? तो ये होगा ज्ञान व बोध, ठीक है। ज्ञान व बोध दोनों के लिए ये क्या है? अब अगर आप केवल ज्ञान करते हो तो 2 नंबर, केवल बोध करते हो तो 1 नंबर, और ज्ञान व बोध दोनों करते हो तो आपको क्या 3 नंबर मिल जाएगा, ठीक है। बहुविकल्पी प्रश्न किसकी जांच के लिए सर्वोत्तम है? ज्ञान व बोध की, ठीक है। एक और क्वेश्चन आ गया, शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो शिक्षक दिवस मनाया मनाया जाता है 5 सितंबर को, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन का आपको 3 या 0 नंबर ही मिलता है डायरेक्ट, क्योंकि इसमें आंसर एक ही फिक्स होता है, ठीक। अब देखते हैं अगले क्वेश्चन।
अब अगला क्वेश्चन है कि समय सारणी का वितरण का आधार क्या होना चाहिए। जो समय सारणी है उसके वितरण का आधार क्या होना चाहिए। समय सारणी यानी जो टाइम टेबल है स्कूल का, उसका जो वितरण का आधार क्या होना चाहिए, तो विषयों की कठिनाई के आधार पर, ठीक है। कठिन विषय को सबसे पहले, उसके बाद में इजी इजी करते हुए विषयों को पढ़ाना चाहिए, ठीक है। ये इसका टाइम टेबल होना चाहिए स्कूल का, ठीक है। फिर है अध्यापन कार्य के विषय में आपकी क्या राय है, तो अध्यापन कार्य, अध्यापन कार्य क्या होता है, चुनौतीपूर्ण होता है, ठीक है, चुनौतीपूर्ण होता है, बहुत रोचक होता है, ठीक है। इसका भी आपको 2 नंबर मिल सकता है, ठीक है, लेकिन इसका आपको 0 में मिलेगा, हिम्मत तोड़ने वाला, ठीक है, बहुत नीरस, इसका 1 नंबर आपको मिल सकता है, लेकिन जो 3 नंबर मिलेगा वो चुनौतीपूर्ण से और बहुत रोचक से मिलेगा आपको 2 नंबर, ठीक है। फिर है सहायक सामग्री, केवल सहायक सामग्री, ठीक है, सहायक सामग्री है तो सहायक सामग्री दृश्य व श्रव्य सामग्री होती है। दृश्य सामग्री में वो आते हैं जो अपने को प्रत्यक्ष रूप से दिखते हैं, जैसे ब्लैक बोर्ड हुआ, प्रोजेक्टर हुआ, ठीक है। सर्वे में जो हमें सुनते हैं, ठीक है। दृश्य और श्रव्य दोनों में कौन से आएंगे, जो क्या है अपने को दिखता भी है, जैसे टेलीविजन जिसमें हमें दिखता भी है और सुनता भी है, तो वो दृश्य व श्रव्य दोनों में आएंगे। केवल दृश्य होगा ब्लैक बोर्ड या फिर जो भी क्या है सूचना पट ये होते हैं, ये केवल श्रव्य में होगा रेडियो या जो भी होता है, ठीक है। तो इस हिसाब से सहायक सामग्री दृश्य व श्रव्य सामग्री होती है। अब है अगला क्वेश्चन कि शिक्षण में यदि कुछ अधिगम नहीं हुआ इसका मतलब कुछ डैश नहीं हुआ। शिक्षण में यदि कुछ अधिगम नहीं हुआ इसका मतलब कुछ डैश नहीं हुआ, तो क्या कुछ अध्ययन नहीं हुआ। अगर अधिगम यानी क्या होता है, सीखना। अगर शिक्षण में आप कुछ सीखते नहीं हो, ठीक है, कुछ सीखते नहीं हो तो आपका अध्ययन भी नहीं हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि व्यवहार में परिवर्तन का कारण है। व्यवहार में परिवर्तन का कारण क्या है, मुख्य रूप से परिपक्वता, ठीक है। व्यवहार में परिवर्तन तभी आता है जब आप किसी चीज के प्रति परिपक्व हो जाते हो। अगला क्वेश्चन है, थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन क्या है वो देखिए, एक मिनट, कि मान लीजिए एक कि मान लीजिए आपकी कक्षा के बहुत छात्र बहुत शरारती हैं, वे अपने शिक्षक के लिए अनेक अशोभनीय बातें कक्षा के श्यामपट्ट पर लिख देते हैं, ऐसी स्थिति में आप किस प्रकार निपटेंगे? तो इसका आंसर होगा कि आप अपने अवकाश काल में कक्षा की निगरानी करेंगे तथा आकस्मिक निरीक्षण द्वारा ऐसे शरारती छात्रों की क्या करेंगे, पहचान करेंगे, ठीक है, ये होगा। अगला क्वेश्चन है कि प्राय ऐसा देखा देखने में आता है कि कुछ छात्र कक्षा के बहुमत द्वारा पसंद नहीं किए जाते, इसलिए निम्नलिखित कारण हो सकते हैं। कुछ क्या है, छात्र के कक्षा में बहुत सारे बच्चों द्वारा क्या है, बहुमत द्वारा क्या है, पसंद नहीं किए जाते जा सक जाते हैं। इसका क्या कारण है कि प्राय वे छात्र मंदबुद्धि के शिकार होते हैं, ठीक है। कमजोर छात्र को क्लास के अधिकतर बच्चे पसंद नहीं करते। तो आज के ये क्वेश्चन थे, तो धन्यवाद, बने रहे Ziva Study के साथ और सब्सक्राइब जरूर करें Ziva Study. धन्यवाद।